हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, pregnancy में जांघ की हड्डी में दर्द होना, कूल्हों में दर्द होना, दोनों ही पैरों के बीच में प्राइवेट पार्ट में पेन होना, ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम होता है। काफ़ी सारी महिलाओं को इसमें चिंता ये सताती है कि क्या इससे बच्चे को कोई नुकसान होगा, और अगर इतना असहनीय दर्द हो रहा है, जैसे कि चलने में, उठने बैठने में भी दर्द करता है, कई बार आप इससे घर के काम भी नहीं कर पाती, इतना ज़्यादा दर्द बढ़ जाता है, तो क्या ये दर्द का कारण कोई गंभीर परेशानी का कारण है? तो ऐसी बहुत सारी क्वेश्चंस आपके तरफ से आते हैं। देखिए, सबसे पहली बात ये है कि जो प्रेग्नेंट महिला होती है उसका शारीरिक बदलाव बहुत तेज़ी से होता है। काफ़ी सारे मसल्स आपके जो है स्ट्रेच करने लगते हैं, ठीक है, लीगामेंट्स जो हैं वो फ्लेक्सिबल होने लगते हैं। दूसरी बात, गर्भ का आकार बढ़ रहा है, यूट्रस का भार बढ़ रहा है, जिसकी वजह से ये दर्द होना काफ़ी ज़्यादा कॉमन होता है, हर किसी को फेस करना पड़ता है। एक दो परसेंट ही फीमेल ऐसी हैं जो फेस नहीं करती हैं तो बच जाती हैं इस दर्द से, बाकी तो सबको करना ही पड़ता है। और नॉर्मल डिलीवरी के जितने ज़्यादा करीब आप जाएंगी उतना ज़्यादा ये दर्द सताने लगता है, बढ़ने लगता है। इसके अलावा आपके शरीर में परिवर्तित होता हुआ जो हार्मोन है वो भी इसका महत्वपूर्ण कारण होता है। कुछ पोषक तत्वों की कमी अगर शरीर के अंदर है, जैसे कि कैल्शियम की या प्रोटीन की कमी है, तो भी आपको ये दर्द भयंकर रूप से हो सकता है। तो आपको करना क्या है, जिस महिला को ज़्यादा दर्द होता है, मतलब अगर सहने वाला पेन है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपको ज़्यादा पेन होता है तो कुछ काम को बिल्कुल अवॉइड करिए, जैसे कि बहुत देर तक खड़े होकर काम आपको नहीं करना है, जिससे गर्भ का भार नीचे की ओर पड़ेगा और फिर जितने भी हिस्सों में आपके लोअर बॉडी पार्ट में पेन है वो फिर बढ़ जाएगा। तो ऐसा काम नहीं करना है। कोई भारी भरकम सामान आपको नहीं उठाना है, वो रिकमेंडेड pregnancy में होती भी नहीं है। तो कभी भी कोई भारी भरकम सामान है पाँच के जी से ऊपर का तो मत उठाइए। इसके अलावा आपको सीढ़ियों पे बहुत जल्दी चढ़ना उतरना नहीं है, मतलब कि ना तेज़ी से चढ़िए ना उतरिए, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो तभी स्टेयर्स का इस्तेमाल करिए। इसके अलावा कुछ बातों का ध्यान रखिए, क्योंकि जो प्रेग्नेंट होती है महिला उसके शरीर में पोषक तत्वों की कमी नहीं होनी चाहिए। पेन से संबंधित कोई भी परेशानी है, मतलब बॉडी में डिहाइड्रेशन है, तो इसको हाइड्रेटेड रखना है, जिसके लिए विटामिन सी वाले फल फ्रूट खाने हैं। आपको जितने लिक्विड डाइट होते हैं, जैसे कि जूस पीना, दूध पीना, छाछ पीना और माड़ का जो चावल का माड़ होता है वो पीना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि शरीर में पानी की कमी ना हो। इससे दर्द में आपको राहत मिलती है। इसके अलावा जिस हिस्से में दर्द आपको होता है तो वहाँ पे आप मसाज भी कर सकती हैं, लेकिन मसाज आपको खुद से करना है और नारियल तेल या फिर सरसों का तेल लगाकर मसाज करिए। इसके अलावा आपको डेली दूध पीना है। दूध बहुत ज़रूरी है हर प्रेग्नेंट महिला के लिए। दो ग्लास दूध, अगर ज़्यादा दर्द है सुबह एक गिलास, शाम को एक गिलास खाना खाने के बाद आपको लेना ज़रूरी है। और कैल्शियम के गोली भी आपको डॉक्टर रिकमेंड करेंगे, तो वो भी आपको समय पे लें। इसके साथ ही एक्सरसाइज करते रहना है, वॉकिंग वगैरह करना है जितना आप कंफर्टेबली कर पाएँ।
सोते टाइम ध्यान में रखिए कि पिल्लो वगैरह आप अपने दोनों टांगों के बीच में ले सकती हैं, जिससे आपको आराम मिलेगा। सोफे पे बैठने के समय बैक साइड में पिलो लगा लीजिए, जिससे आपको आराम मिलेगा। और हो सके तो वेस्टर्न टॉयलेट का इस्तेमाल करिए। इस समय क्या है, इंडियन टॉयलेट में नीचे बैठना पड़ेगा और उसमें फिर पेन होगा, क्योंकि उखरी पोजिशन में आपको बिल्कुल नहीं बैठना है। नीचे बैठ के तो काम करना ही नहीं है, अवॉइड ही करना है। स्टूल पे, चेयर पे, कुर्सी पे इस तरह से बैठ के किसी के हेल्प लेकर के काम करिए, कोई हेल्प करने वाला नहीं है तो धीरे धीरे आप कोई भी स्टूल छोटा सा रख लीजिए, उस पर बैठ के काम करिए, आपको डायरेक्टली नीचे बैठने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा टेंशन से बचना है। स्ट्रेस से कई बार बॉडी जो होती है स्टिफ हो जाती है तो भी पेन बढ़ता है। तो टेंशन से जितना दूर रहेंगी उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहेगी। इसके साथ ही दोस्तों कई बार होता है कि झटके से भी उठने बैठने से दर्द स्टार्ट हो जाता है। तो जो भी काम करें इजी वे में करें। आप सोती भी हैं, करवट बदलती भी हैं, इजी वे में करें, उठती हैं बैठती हैं तो वो काफ़ी आराम से करें, कोई हड़बड़ी जल्दीबाजी नहीं करना है। खाना प्रॉपर टाइम से खाएं, जो खाना खा रही हैं उसमें न्यूट्रिशन की अमाउंट ज़्यादा होनी चाहिए, बाहर का कोई खाना नहीं खाइए। घर में ही साग सब्जी, फल फ्रूट, दूध, ये सारी चीज़ें लेते रहिए, बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं उन महिलाओं को जो कमज़ोर होती हैं, अंदर से वीक होती हैं, उनको मदद करती हैं उनकी बॉडी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। और जितना स्ट्रॉन्ग होती जाएगी बॉडी उतना ही ज़्यादा परेशानी से प्रेग्नेंट महिला दूर रहती है। तो आप हेल्दी डाइट लीजिए, और अगर हेल्दी डाइट आपको नहीं पता है क्या है तो आप मेरे वीडियोस को देख करके सीख सकती हैं, या फिर जिस गायनो को आप मिल रही हैं उस गायनोकोलॉजिस्ट से आप पूछें कि आपको प्रॉपर डाइट कौन सी लेनी है, तो आपके डाइट को बना के देंगे डाइट चार्ट कि आपको कैसे कौन सा खाना खाना चाहिए, आपके लिए कौन सी अच्छी डाइट है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट्स में मेंशन करिए। और ये प्रॉब्लम कब ठीक होगी, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन होगा आपका। तो देखिए ये प्रॉब्लम जो है ना, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे बच्चे को कोई नुकसान नहीं होता है। ये एक फिजिकल चेंजेस की वजह से प्रेग्नेंट महिला को झेलना पड़ता है, तो आफ्टर डिलीवरी ये ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी, इसके लिए ज़्यादा चिंता करने की कोई बात नहीं है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। ऐसे वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे ज़रूर शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रेग्नेंट महिलाओं तक पहुँचाने की कोशिश करें, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर अगली वीडियो के साथ। Thank you.